सुप्रीम कोट द्वारा चैनित BCCI की कॉमेटी ओफ एड्मिनिस्टेटर्स की मेंबर डायना इडूल जी ने विराट कोली को फटकार लगाई है विराट कोली ने औस्टेलिया सीरीज के सिर्फ तीन दिन बाद हुई न्यूजिलेंड सीरीज को लेकर कहा था कि आगे आगे शायद पेर सीधे ग्राउंड में लेंड करे उन्हें एक सीरीज के बाद प्रयाप्त रेस्ट नहीं दिया जाता और वो आशा करते हैं कि भविश्य में इसका ख्याल रखा जाए इस पर डायना इडूल जी ने कहा है कि विराट कोली का बयान काफी अजीब है क्योंकि ये सीरीज उनकी सहमती से ही हुई है उन्होंने कहा कि विराट शायद जादा मैच खेल कर ये भूल गए हैं कि उन्होंने इसकी सहमती खुदी दी थी धोनी, रवी शास्तिर और विराट कोली से परामर्श करके ही टीम इंडिया का 2023 तक का शेडूल डिसाइड किया गया था कि लाडियों को एक-एक मिनट की सूचना दी जाती है और उनकी सहमती के बाद ही सीरीज को अप्रूल दिया जाता है बरहाल चाहे अनुमती किसी ने भी दी हो पर ये बात सच है कि प्लेयर्स पर वर्ट लोर का काफी प्रेशर रहता है और इसे मैनेज करना एक टफ टास्क है इंडिया ने नुजिलेंड में अपनी पहली T20 सीरीज जीत लिया है और लगाता दो सूपर ओवर के मैच जीतने के बाद कीवीज पर वाइट वाश का खत्रा मन रहा है क्या नुजिलेंड की टीम पांचवट T20 में अपनी इज़द बचा पाएगी अपने विचार कमेंट सेक्शन में व्यक्त करें और चैनल को सब्सक्राइब करें क्रिकेट की लेटेस्ट होटेस्ट न्यूज और इंसाइट्स के लिए थन्यवाद